जय मिथिला दोस्तों, आज हम आपको अकाउंटेंसी का जो है ना तीस मार्क्स का जो पंद्रह क्वेश्चन, तीस क्वेश्चन रहता है जिसमें जवाब देना पड़ता है पंद्रह का, मतलब टू मार्क्स वाला, वो कवर अप करवा देंगे, जिसमें एक से लेकर चार चैप्टर तक में, ठीक। और सिर्फ और सिर्फ हम लिए हैं कितना क्वेश्चन, तेरह का तेरह क्वेश्चन। उसी को मॉडल पेपर और गेस्ट पेपर या फिर मान लीजिए कि आपको क्वेश्चन बैंक में या फिर आप बुक सब में आपको वही पचास साठ क्वेश्चन बना के दे देता है। सेम क्वेश्चन रहता है, उसको जो है ना दूसरे तरीका से, जैसे मान लीजिए कि पूछ देगा क्या क्वेश्चन में, जैसे हम बता देंगे फीचर्स लिखने के लिए, write the features of goodwill, मतलब गुडविल का विशेषता लिखिए। अब वही क्वेश्चन सेम क्वेश्चन रहता है, सिर्फ फीचर्स को ही दूसरा नाम क्या रहता है, कैरेक्टरिस्टिक। ये भी पूछ सकता है कि क्या गुडविल का कैरेक्टरिस्टिक लिखिए, विशेषता लिखिए। बात बराबरी होता है, तो इतना थोड़ा सा कॉमन सेंस वाली लगाने वाली बात है कि दोनों क्वेश्चन सेम रहता है, सिर्फ और सिर्फ बदल जाता है नाम, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आपको। सिर्फ और सिर्फ तेरह क्वेश्चन कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट आपको पूरा का पूरा मार्क्स आ जाएगा। क्योंकि देखिए तीस रहता है, जवाब कितना देना है, सिर्फ और सिर्फ पंद्रह का। समझे, पिछले साल का उठा के देख लीजिए क्वेश्चन बैंक से और मेरा वीडियो से पूरा का पूरा मिलता है हंड्रेड एंड टेन परसेंट, ठीक। तो पंद्रह, सिर्फ और सिर्फ पंद्रह का जवाब देना नहीं कुछ तो कम से कम बीस इक्कीस तो मिल ही जाता है। और लिखना कितना रहता है, सिर्फ और सिर्फ पंद्रह को, तीस को क्वेश्चन में से पंद्रह को कोई भी लिख के आ जाएगा, ठीक। थोड़ा सा भी पढ़ा लेगा, सिर्फ थोड़ा सा कॉमन सेंस वाली बात है कि ये सबको याद रखिएगा। फीचर्स कैरेक्टरिस्टिक एक ही होता है, ऑब्जेक्टिव और क्या नाम है रीजन एक ही होता है। ये हम आपको जैसे जैसे वीडियो में आता है उसी से हम बताते जाते हैं आपको, ठीक। क्वेश्चन का मतलब एक ही होता है सिर्फ और सिर्फ आपको देखिए पहला चैप्टर क्या है, एनपीओ से दो हज़ार तेईस में पूछा गया था, तेईस में पूछा गया था सब्सक्रिप्शन का परिभाषा, समझे चंदा क्या है, दो हज़ार तेईस में पूछा हुआ था, जिसमें आपको पांच के पांच परिभाषा आप याद कर लीजिए, बस हो गया। रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट पहला हो गया, प्राप्ति एवं भुगतान का, इसका परिभाषा याद रख लीजिएगा। इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, आय और व्यय खाता क्या है, कैपिटल फंड क्या है, पूंजी कोष क्या है, इसका परिभाषा, सब्सक्रिप्शन चंदा, बहुत सारी परिभाषा जिसमें सिर्फ और सिर्फ पांच गो करना याद आपको। और डोनेशन दान क्या है, अगर बहुत आपको जरूरत पड़ता है तो एगो लेगेसी पूछ सकता है, नहीं तो नहीं, लेगेसी भी पूछना बंद कर दिया है, लेगेसी क्या होता है ये पूछ सकता है, नहीं तो नहीं। बाकी आउट ऑफ इससे कोई भी अलग नहीं आएगा, कहीं से भी उठा कर देख लीजिएगा। अब दस साल के क्वेश्चन में कहीं से भी आपको जो है इसके अलावा नहीं पूछेगा। परिभाषा में एक चैप्टर का बात करते हैं फर्स्ट में एनपीओ से। दूसरा आपको क्या है जो याद रखने की जरूरत है वो इस पेयर को, पेयर में क्या है देखिए कि रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट और इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट दोनों। देखिए एनपीओ में ना दो ही चीज़ लेना देना है आपको, एनपीओ जो चैप्टर है उसमें दो ही चीज़ पढ़ना पड़ता है, पहला है रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट और इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, बस उतना कर लीजिए बात खत्म। रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट प्राप्ति और भुगतान खाता क्या विशेषता क्या है, उसी का नाम हम क्या बोले थे, कैरेक्टरिस्टिक पूछ देता है। दोनों का मतलब एक ही होता है। सोने एग्जाम में आपको कैरेक्टरिस्टिक पूछ दिया था, आपको बोलेगा कि आप तो नहीं बताए हुए थे। कैरेक्टरिस्टिक और फीचर्स दोनों का अर्थ होता है विशेषता, ठीक। तो इसमें आप गलती नहीं करिएगा।
इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट और बी खाता का भी फीचर्स पूछ सकता है और रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट का भी फीचर्स पूछ सकता है। हंड्रेड एंड टेन परसेंट इसमें से जो है ना आपको हर साल पूछता है, या एक साल क्या पूछ देगा, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट का फीचर्स बता दीजिए। हाँ, दूसरा साल पूछ देगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट का, पूछता इतना ही है इसमें से। हाँ, डिफरेंस भी पूछ सकता है कि रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट और इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में क्या अंतर है, दोनों में अंतर कम से कम देखिए। वैसे जरूरत के लिए तो आपको तीन चार भी याद कर लीजिएगा, जरूरत पड़ जाएगा, खत्म हो जाएगा। दो भी लिखिएगा तो आपको टू में टू मार्क्स मिल, मिल जाएगा। लेकिन कोशिश करिएगा क्या इस समय कम से कम पाँच से छः पॉइंट याद कर लीजिएगा, तो पाँच नंबरी में पूछेगा जो कि हम आगे बताएंगे, तो दो नंबरी वाला बता रहे हैं ना, तो उसमें भी आपको दिक्कत ना हो। तो डिफरेंस जो पढ़ रहे हैं, इसका अंतर जो पढ़ रहे हैं, उसमें ये कोशिश करिएगा कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर और रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट का पाँच कम से कम या छः जो दिया हुआ है वो याद कर ले और समझ ले, ठीक। इस सब का जो आपको रिटर्न में है वो हम आपको जो है ना डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, जिसका हम लिखे हुए हैं इस सब का रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में क्या आपको अंतर है, मतलब क्वेश्चन है, क्वेश्चन का आंसर दिए हुए हैं पूरा का पूरा, ठीक। वीडियो में पहले ही बता देते। ऑब्जेक्टिव क्या है, देखिए ऑब्जेक्टिव मतलब क्या होता है, उद्देश्य। भाई रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट का उद्देश्य क्या है, क्यों हम बनाते हैं रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट, सब तो पागल नहीं है, कुछ ना कुछ रीजन होगा। तो क्या इसका उद्देश्य क्या है, तो ये कैश बेसिस पे होता है, कैश हमारा आ रहा है जा रहा है, मतलब कैश बेसिस को रिकॉर्ड करता है कौन, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट। किसी साल का हो, मतलब नो, मतलब जो भी हो, ऑब्जेक्टिव देख लीजिएगा, हम आपको बता दिए हैं, वीडियो डिस्क्रिप्शन में होगा। ऑब्जेक्टिव हो गया उद्देश्य। आप देखिए इधर यहाँ पर क्या करना है, इसी पूछ सक, सकता है कि जैसे कि एक क्वेश्चन बन जाएगा रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट का ऑब्जेक्टिव उद्देश्य क्या है, सिंपल है, उसी को घुमा के थोड़ा पूछ देगा क्या रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट मतलब प्राप्ति एवं भुगतान खाता क्यों बनाते हैं, उसका रीजन क्या है। रीजन का भी अर्थ होता है क्या, मतलब इसका कारण क्या है, तो वही उद्देश्य वाला लिख देंगे, बात खत्म। हम क्यों बनाते हैं, हम क्यों बनाते हैं रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट, तो वही हो गया हमारा ऑब्जेक्टिव और रीजन। यहाँ पे आप कंफ्यूजन नहीं होइएगा कि पूछ रहा है ये रीजन तो आप बोलिएगा रीजन तो नहीं बताए थे, रीजन और ऑब्जेक्टिव दोनों सेम होता है, तो आपको दोनों के दोनों लिख के आइएगा, ठीक। तीन नंबर देखिए आपको क्या है, एग्जाम्पल में क्या पूछ सकता है, देखिए किस किस साल एग्जाम्पल पूछ सकते हैं। एनपीओ का चार गो एग्जाम्पल दे दीजिए, एनपीओ का एग्जाम्पल, स्कूल कॉलेज क्या हो गया, एनपीओ में आ गया, गैर लाभकारी संस्था। हाँ, रेवेन्यू रिसिप्ट कैपिटल रिसिप्ट, आयगत प्राप्ति या पूंजीगत। आयगत प्राप्ति किसको बोलते हैं, जो बार बार हमको मिले, जैसे चंदा वगैरह सब हमको एंट्रेंस फीस सब बार बार मिलता है। Capital receipt, endowment fund, fund वगैरह सब क्या होता है, एक ही बार मिलता है, एक बार जो मिलता है उसको कैपिटल पूंजी, पूंजीगत प्राप्ति बोलते हैं। और रेवेन्यू रिसिप्ट क्या, जो बार बार मिलता है, ठीक, उसका भी दे दिया है हम आपको डिस्क्रिप्शन में, मतलब पूरा पूरा चैप्टर आप पढ़ लीजिएगा ना एनपीओ का हम जो बता रहे हैं आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आपको हर एक चीज़ कवर अप हो जाएगा। यहाँ पे देखिए अगर आपके दिमाग में रखी, इसे पूछता नहीं है फिर भी आप अगर रखना चाहिएगा, तो रेवेन्यू रिसिप्ट की जगह आप मान लीजिए रेवेन्यू एक्सपेंडिचर भी आप याद कर सकते थे, कर लीजिएगा। क्या दो पॉइंट तरह था, दो को एग्जाम्पल याद कर लीजिएगा, वैसे पूछता नहीं फिर भी दिमाग में तो रहेगा। अच्छा रिसिप्ट में ये आएगा, एक्सपेंडिचर में क्या आएगा, है हम रेंट दे रहे हैं तो वही हमारा एक्सपेंडिचर हो जाएगा, हम रेंट प्राप्त कर रहे हैं तो वही हमारा रेवेन्यू रिसिप्ट हो जाएगा।
क्या तो ये सभी देख लीजिएगा आप, एग्जाम्पल तीन गो देख लीजिएगा, हर एक का कम से कम दो गो या तीन गो चार गो देख लीजिएगा तो बढ़िया रहेगा, चार गो दिखेगा तो और बढ़िया रहेगा ना। फिर चार नंबर देखिए, give two difference between receipt and payment account and cash book. देखिए ये जो है 2023 में पूछ दिया है, पिछले ये साल पूछा हुआ था क्वेश्चन ये कि रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट और कैश बुक में क्या अंतर है, मतलब रोकड़ खाता तथा प्राप्ति एवं भुगतान खाता के बीच उदाहरण, उदाहरण है बीच अंतर लिखे, अंतर लिखे। ये आपको पिछले साल पूछ दिया था, एक बार 2018 में भी पूछ दिया था, तो इस साल पूछने का कम उम्मीद है, लेकिन फिर भी आप एक, एक नज़र देख लीजिएगा, समझे। दो पॉइंट तो है, ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में रहता है, वो आपको नहीं रहता, मतलब दो पॉइंट है, आप देख लीजिएगा सिर्फ, ठीक, ये हो जाएगा आपको। इसको तो आप रट ही लीजिए इसको। इसमें क्या आपको what is partnership firm और इट्स कैरेक्टरिस्टिक, हर साल पूछता है, हर साल पूछ देता है आपको कि ऐसे नहीं है कि कैरेक्टरिस्टिक, ऐसे भी पूछ सकता है what is partnership firm, what is the characteristic of partnership firm, मतलब कि साझेदारी फर्म की विशेषता क्या है, या फिर ऐसे भी पूछ सकता है इसको कि साझेदारी फर्म क्या है, परिभाषा भी पूछ सकता है, बस बात खत्म दो नंबर में। ये भी पूछ सकता है साझेदारी फर्म क्या है और उसकी विशेषता क्या है, तीन तरीका से पूछ सकता है इसको, इसलिए हम आपको हर साल दे दिए हैं क्योंकि तीन साल में एक ना एक साल ये पूछ ही देता है। उसके जगह पर आपको ये भी याद रखिएगा कि पार्टनरशिप क्या है, साझेदारी क्या है और पार्टनर क्या है, ये भी याद कर लीजिएगा, बहुत अच्छा रहेगा। देखिए पार्टनरशिप क्या होता है, अकॉर्डिंग टू पार्टनरशिप एक्ट, जब दो और दो से अधिक आदमी, when two or more than two partners come in relationship, partner, come in business relationship and established business relationship, मतलब come in relationship and establish business relationship, मतलब क्या होगा, जब दो और दो साझेदार मिलकर एक लीगल बिजनेस चलाता है उसी बोलता है partnership. When two or more partners run any legal business is called partnership, और बोथ आर मतलब the person is called partner. जितना भी लड़का रहता है, बंदा रहता है, उसमें उसको पार्टनर बोलते हैं। बिजनेस को पार्टनरशिप और टोटली कंबाइंड को क्या बोलते हैं, पार्टनरशिप फर्म। ये आप देख लीजिएगा, आपको वीडियो में डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, बस हो जाएगा। साझेदारी पार्टनरशिप क्या होता है, लीगल बिजनेस करना चाहिए। जैसे दारू का बिजनेस नहीं कर लिए दो आदमी मिलके तो ये हमारा पार्टनरशिप बिजनेस हो जाएगा, नहीं होगा। क्यों? क्योंकि लीगली नहीं है। तो पार्टनरशिप का परिभाषा क्या होगा, when two or more person run a legal business, इतना लिख दीजिएगा ना, is called partnership. According to partnership act लगा देंगे और उसके बाद ये परिभाषा लिख देंगे, बस बात खत्म, क्या साझेदारी हो जाएगा। सात नंबर में देखिए क्या बोल रहा है कि distinguish between charge against profit. हाँ ये भी देखिए आपको, ये आपको 2023 में पूछा गया था, हम लिखना भूल गए थे 2023 या 22 में। डिस्टिंग्विश बिटवीन मतलब क्या अंतर क्या, दो पॉइंट इसमें लिखे, चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट मतलब क्या, लाभों का, लाभों पर चार्ज, चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट मतलब ये हमारा खर्चा होता है, एक्सपेंस होता है। एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट क्या होता है, मतलब क्या प्रॉफिट कहाँ कहाँ डिवाइड होगा, कहाँ कहाँ बांटेंगे, उसी बोलता है एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट, मतलब क्या लाभों का बट बाट आप बंटवारा के बीच अंतर क्या होगा, ये आप देख लीजिएगा सेवन नंबर। ठीक, आठ में देख लीजिए, हाँ ये भी देख लीजिएगा, what rule of partnership apply, ये भी बहुत ज़्यादा पूछता है, ये थोड़ा अलग अलग तरीके से पूछता है, कैसे बताते हैं। Apply in the absence of partnership, साझेदारी संलेख की अनुपस्थिति में साझेदारी में क्या नियम लागू होता है। देखिए इसमें जो बताए हुए थे कि जितना भी प्रॉफिट एंड लॉस होगा इक्वल भाग भाग में बांटेंगे, पांच कुछ पॉइंट है आपको। अगर मान लीजिए ब्याज देना पड़ेगा, इंटरेस्ट देना पड़ेगा, लोन पे, लोन पे इंटरेस्ट तो छः परसेंट से देंगे, कोई भी पार्टनर को रेम्यूनरेशन वगैरह नहीं देंगे, सैलरी वगैरह नहीं देंगे। तो ये जो आपको पांच पॉइंट है, पांच पॉइंट आप याद कर लीजिएगा इसमें जो दिया हुआ है कि अगर साझेदारी संलेख ना हो उस स्थिति में क्या करता है, क्या रूल रेगुलेशन पार्टनरशिप में अप्लाई होता है, ये देख लीजिएगा। ऑब्जेक्टिव बहुत ज़्यादा भी काम आता है, ऑब्जेक्टिव में भी बहुत ज़्यादा काम आता है, ठीक, ये देख लीजिएगा। फिर देखिए आप आपको, फिर देखिए क्या बोल रहा है कि गुडविल जब हम आएंगे, गुडविल देखिए क्या क्या बोल रहा है। गुडविल जब हम पढ़ेंगे, देखिए गुडविल में देखिए क्या क्या है। गुडविल चैप्टर थर्ड चैप्टर पर आएंगे, ये देख लीजिए गुडविल क्या है, इसका परिभाषा, पहला बात इसका क्या है परिभाषा, गुडविल का परिभाषा क्या है ये याद कर लेंगे, ये भी दोनों में पूछ देता है। उसका इसकी विशेषता क्या है, हम तो बोलेंगे पूरा विशेषता याद कर लीजिएगा तो बहुत अच्छा रहेगा, पाँच नंबरी में भी काम आ जाएगा, क्योंकि पाँच नंबरी में भी इसका इंपॉर्टेंट बतेबे करेंगे। ऑब्जेक्टिव क्यों है, और ऑब्जेक्टिव में उद्देश्य एगो फैक्टर भी होता है, रीजन भी बताए थे। अब बोल देगा कि गुडविल को कौन कौन फैक्टर इफेक्ट करता है, तो वही ऑब्जेक्टिव में भी लिख देंगे वो, तो आपको मतलब सेम आंसर होगा। या तो रीजन लिखिए, या तो फैक्टर या ऑब्जेक्टिव, बात बराबर। गुडविल को कौन कौन फैक्टर ये इफेक्ट करता है ये भी लिख देंगे तो हो जाएगा। देखिए वैसे बुक में आपको फैक्टर और ऑब्जेक्टिव दोनों अलग दिया है, गुडविल का सिर्फ फैक्टर ऑब्जेक्टिव अगर नहीं कुछ दिमाग में रहेगा फैक्टर ही ऑब्जेक्टिव लिख देंगे, बात खत्म, पूरा में पूरा मार्क्स आएगा हंड्रेड एंड टेन परसेंट। ठीक, definition, features, factor, objective, nature सिर्फ 2020 में पूछ दिया गया था एक बार, समझे, तो आप देखिएगा तो ठीक है, नहीं तो नहीं। चार गो नेचर जो है, गुड डॉग गुडविल नेचर है, कैट गुडविल है, उसके बाद आपको रैट गुडविल है, रैबिट गुडविल है, ये जो चार गो है अगर देख लीजिएगा तो सही है, नहीं तो मतलब 2020 में पूछा गया तो 24 में पूछने का उम्मीद है, थोड़ा बहुत उम्मीद है, समझे। लेकिन ये तीन चार तो मतलब रट जाइए। गुडविल का परिभाषा क्या है, ख्याति का परिभाषा क्या है, उसकी विशेषता क्या है और क्यों बना, तो उद्देश्य क्या है, समझे, या उसका फैक्टर अफेक्टिंग, कौन कौन फैक्टर अफेक्ट करता है गुडविल को, ठीक। डिफाइन में देखिए, पर उसका इतना पढ़ लेंगे, दो गो चीज़ और पढ़ लीजिए, उसे पूछता नहीं है अभी, ये आपको दो हज़ार अठारह ये पूछा, मतलब पूछना बंद कर दिया परिभाषा, सुपर प्रॉफिट पूछ भी देता दो हज़ार बीस या ऐसे में पूछ, पूछ दिया था, लेकिन अब ये पूछना बंद कर दिया। देखिए एक बार देख लीजिएगा ना इस दोनों का परिभाषा तो सही रहेगा। सुपर प्रॉफिट क्या होता है, अधिलाभ भी क्या होता है, और एवरेज प्रॉफिट मेथड क्या होता है, औसत लाभ विधि क्या है, ये दोनों मतलब देख लीजिएगा तो बहुत बढ़िया रहेगा। डेफिनेशन जो है ना आपको ये अच्छा रहेगा।
फिर देखिए आपको what is the difference between sacrificing ratio gaining ratio, ये, ये आप रट जाइए। ये भी पूछ सकता है कि सेक्रीफाइसिंग रेशियो का परिभाषा सिर्फ बताइए, या फिर गेनिंग रेशियो का परिभाषा लिखिए, मतलब कि त्याग अनुपात क्या है वो बताइए, या लाभ प्राप्ति अनुपात क्या है ये बताइए, या उसकी जगह आप इस दोनों का अंतर ही पूछ देगा। अंतर तो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, कुछ नहीं याद रहेगा तो परिभाषा ही अंतर में लिख दीजिएगा, और एक पॉइंट उसका जो आपको निकाला कैसे जाता है वो लिख दीजिएगा, दो को, बस बात खत्म। इसमें पहला का काम क्या करेंगे, इसका परिभाषा लिख देंगे, दूसरा क्या करेंगे उसका डिफरेंस में अगर डिफरेंस पूछेगा तो कैसे निकाला जाता है सेक्रीफाइसिंग रेशियो, ये फॉर्मूला बना देंगे, और गेनिंग रेशियो कैसे निकाला जाता है ये फॉर्मूला लिख देंगे, बस दो पॉइंट लिखेंगे, बात खत्म, दो में दो नंबर आ जाएगा आपको। रिवैल्यूएशन अकाउंट तो इस चैप्टर से ले लीजिए, और डेथ तक, सॉरी हाँ डेथ तक, डेथ ऑफ ए पार्टनर तक जो है ना ये रट जाइए कि हर चैप्टर में आपको मिलेगा कि रिवैल्यूएशन का पुनर्-, पुनर्मूल्यांकन खाता क्या है। तो ये आपको ये परिभाषा पूछ देता है व्हाट इज रिवैल्यूएशन अकाउंट, पुनर्मूल्यांकन खाता क्या है। ठीक, लास्ट क्वेश्चन है तेरह नंबर में, state any two reasons on which a partnership firm is reconstructed. दो कारण थे, या फिर यहाँ पे ये ऑब्जेक्टिव, हम क्यों reconstitution of a partnership, partnership firm हम क्यों बनाते हैं, क्यों हम, अ, पुनर्गठन करते हैं, उसका दो रीजन, दो रीजन क्या हो सकता है, एडमिशन के टाइम हम कोई पार्टनर लाना चाहते हैं तब, या फिर रिटायरमेंट के टाइम, मतलब दो रीजन जो है आपको आराम से दे सकते हैं इसमें, समझे। किन्हीं दो कारणों को बताएँ कि क्यों हम, दो कारण बताएँ जिसके कारण एक साझेदारी फर्म का पुनर्गठन किया जाता है, एक साझेदारी फर्म का पुनर्गठन किया जाता है, फिर से साझेदारी फर्म में चेंजेस किया जाता है, क्या क्या रीजन है, दो रीजन बताइए। पहला दे दीजिएगा एडमिशन, दूसरा दे दीजिएगा रिटायरमेंट, बस बात खत्म। ठीक, या फिर इसकी जगह इस दोनों को छोड़ दीजिएगा तो ये भी दे सकते हैं कि आपको कैपिटल का जरूरत है इसलिए कोई पार्टनर आएगा कैपिटल के लिए, या फिर कोई पार्टनर का ही जरूरत है, हाँ उसके लिए हम कर रहे हैं। थैंक यू सो मच। कोई दिक्कत होता है इंस्टाग्राम पे आप डीएम करिए, समझे, बाकी दिक्कत कहीं नहीं होने वाला है। चलिए थैंक यू सो मच।